Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs on a weekly basis. आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है ये नेशनल और इंटरनेशनल current affairs जो हमारे लिए एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगी उनको आज हमारे इस वीडियो में हम देखेंगे। ये वे सभी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी होंगी जो जून के पहले हफ्ते में हुई होंगी और हमारे लिए एग्जाम उपयोगी होंगी। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारा फॉर्मेट हमने कंटिन्यूअसली एक क्या रखा हुआ है, एक पर्टिकुलर फॉर्मेट को हम जो फॉलो कर रहे हैं वही है। इस हफ्ते हमारे लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट रहेगा वो हम देखेंगे। जैसे कि चुनाव हुए हैं जो लोकसभा के, उसके रिजल्ट्स हमारे पास में आ गए हैं। 18वीं लोकसभा का गठन कर दिया गया है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और हमारे भारत में लोकसभा के चुनावों के साथ साथ कुछ राज्यों की विधायिका के लिए भी चुनाव हुए हैं, वो हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाएंगे। इसके बाद में हमारे पास में कुछ चर्चित स्थल होंगे जो हमारे लिए महत्वपूर्ण होंगे, जैसे अमरावती जो कि आंध्र प्रदेश में है, Maldives, Hungary, South Gyeongsang, South Korea, Nagi Nakti bird sanctuary, ये सभी वो चर्चित स्थल हैं जो जून के पहले हफ्ते में किसी न किसी कारण से क्या बने हुए हैं, न्यूज में या फिर समसामयिकी में बने हुए हैं। इसके बाद में कुछ अवार्ड्स हैं या फिर कुछ हमारे दिवस हैं जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, जैसे नेल्सन मंडेला का अवार्ड है, वर्ल्ड साइकिल डे है और वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है जो 5 जून को मनाया जाता है हर वर्ष। तो ये सारी वो चीजें हैं जिनको आज हमें डील करना है। इसके बाद में हमारे पास कुछ एक रिपोर्ट्स हैं, जैसे कि foundation for advancing sciences and technology की रिपोर्ट आई है। एक हमारे पास में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की लिस्ट है जो लीडिंग टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स हैं उनके बारे में हम देखेंगे। फिर चर्चित व्यक्ति हमारे पास में पूजा तोमार है, क्लाउडिया शिम्बॉम है, अ, हल्ला है, फिर सान्या मल्होत्रा है, ये सभी के बारे में हम देखेंगे। और फाइनली हम देखेंगे खेल से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, जैसे कि सुनील छेत्री ने अपने संन्यास की घोषणा कर दी है अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से। फिर हमारे पास में अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल का क्या है, महासंघ विश्व कप है, यानी कि international shooting sports federation of world IISF जिसे कहा जाता है, international shooting sports federation IISF world cup हुआ है, इसके बारे में हम देखेंगे। और फाइनली एक व्यक्तिगत न्यूट्रल, व्यक्तिगत न्यूट्रल ये एक कॉन्सेप्ट है जो पेरिस ओलंपिक में हमें देखने मिलेगा, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा और हम देखेंगे कि ये एक इंडिविजुअल न्यूट्रल क्या है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमारा शुरुआत होगा आज का वो है इस हफ्ते में जो महत्वपूर्ण चीजें हुई होंगी उनके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला हमारा क्या है, लोकसभा के चुनाव जो 2024 के हुए हैं उनका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो जो लोकसभा के चुनाव या फिर इन्हें ही हम क्या कहते हैं, आम चुनाव या फिर जनरल इलेक्शंस।
है ना। तो ये हमारी 18वीं लोकसभा के गठन के लिए, एटीन्थ लोकसभा के गठन के लिए क्या किया गया है, चुनाव कराए गए थे, है ना। और जो हमारा इसके परिणाम जारी कर दिए गए हैं। 4 जून को इसमें क्या हुई, काउंटिंग हुई और उसके बाद में उसके रिजल्ट्स घोषित कर दिए गए। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 83 के खंड 2 में आप लोगों को किसके बारे में पता चलता है, लोकसभा के कार्यकाल के बारे में। इसमें बताया गया है कि लोकसभा का कार्यकाल कितने का होगा, 5 वर्षों का होगा। और वहीं साथ साथ आपका जो जनप्रतिनिधि कानून 1951 है, यानी कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 है, उसकी धारा क्रमांक 14 और आपके भारतीय संविधान का अनुच्छेद कौन सा, तिरासी खंड दो, 83 क्लॉज 2, ये दोनों संबंधित हैं आपके लोकसभा के चुनावों से, है ना। इसके बाद में हमारे जो कुल मिलाकर के कितने सीट्स थे जिसमें हमारा चुनाव हुआ इस बार, 543 सीट्स, 543 सीट्स पर क्या हुए हैं टोटल हमारे चुनाव हुए हैं। कितने चरणों में चुनाव हुए हैं, 7 चरणों में चुनाव हुए हैं। कुल मिलाकर के आपका 19 अप्रैल से लेकर के कब तक, पहली जून तक कंटिन्यूअसली आपके क्या पड़े हैं, मतदान हुए हैं, है ना। और ये मतदान कितने चरणों में है, सात, सात चरणों में हुए हैं। और कुल मिलाकर के ये 44 दिनों तक चलने वाले मतदान के दिवस थे, जो आज तक के इतिहास के सबसे लंबे रहे हैं। इसके बाद में जो आपका आचार संहिता है या फिर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है, ये आपका 16 मार्च से लेकर के चौथी जून तक कंटिन्यूअसली बने रहे, जो कि 81 दिन के थे। और इस बार के आचार संहिता भी सर्वाधिक लंबे समय तक बने रहे हैं, है ना। ये सामान्य जानकारी जो हम पहले भी देख चुके हैं। अब जो रिजल्ट्स आए हैं, रिजल्ट्स में हमारे लिए एग्जाम उपयोगी जो तथ्य हैं केवल हम उनको ही डील करेंगे, बाकी सारी चीजों को हम स्किप करेंगे, है ना। तो जो बीजेपी रही है, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, ये हमारे लिए लोकसभा में सबसे बड़े दल के रूप में सामने आई है। और इसने कितने सीट्स जीते हैं, 240 सीट्स जीते हैं। हमारे भारत में लोकसभा के 543 क्या है, कुल मिलाकर सीट है, लेकिन मेजॉरिटी कितनी है, मेजॉरिटी के लिए, बहुमत के लिए आपको कितने सीट्स चाहिए, 272 सीट्स चाहिए। तो इस बार के चुनाव में किसी भी पार्टी को बहुमत, क्लियर बहुमत, पूर्ण बहुमत नहीं मिली है। लेकिन बीजेपी जो है वो लार्जेस्ट पार्टी बनी है, सबसे बड़ी सिंगल पार्टी बनी है, और इसे कितने सीट्स मिले हैं, 240 सीट्स मिले हैं। इसके बाद में हमारे पास में दूसरी जो पार्टी है, सब सबसे बड़ी पार्टी बनी है, वो है कौन सी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस, और इन्हें कितनी सीट्स मिली है, 99 सीट्स मिली है। इसके बाद में ये बीजेपी का नेतृत्व में, बीजेपी के नेतृत्व में एक प्री पोल अलायंस बनी है, प्री पोल अलायंस, मतलब चुनाव होने से पहले ही ये गठबंधन बना लिया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में। और ये कौन सा है जिसे हम बोलते हैं एनडीए या फिर नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। तो बीजेपी और बहुत सारे क्षेत्रीय दलों को मिला करके ये जो एनडीए बनी है, कुल मिलाकर इसने सीट्स कितनी जीत ली हैं? दो सौ तिरानवे सीट्स। और एक और हमारे पास में प्री पोल गठबंधन है, ये है इंडिया, जिसे हम बोलते हैं Indian National Developmental Inclusive Alliance. ये सन 2023 में ही बनाई गई थी और 2024 के चुनावों के लिए स्पेशल ये गठबंधन बनाया गया था। और इसका नेतृत्व किसके हाथ में है? इंडियन नेशनल कांग्रेस के हाथ में है, है ना। तो इनने किस, कितनी सीट पा गई है? दो सौ चौंतीस सीट्स इन्होंने पाया है, ये जो इंडिया गठबंधन है। और ये आज तक की सबसे ताकतवर क्या बन गई है आपका, विपक्ष बन गई है, सबसे ताकतवर आज तक की विपक्ष बन गई है इंडिया। अब थोड़ा सा इंफॉर्मेशन एनडीए और इंडिया के बारे में देख लेते हैं। एनडीए जो है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, यहां पर लिख लीजिए इसको, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। ये जो है आपका, इसका गठन कब हुआ था? 15 मई उन्नीस सौ अंठानवे को, है ना। और वर्तमान में ये आपका भारत सरकार के साथ साथ 19 राज्यों में क्या है, विधायिका में ये अपनी सरकारें बना चुकी है। साथ में एक यूनियन टेरिटरी भी है। आप लोगों का कार्य होगा, ये जो यूनियन टेरिटरी है जहां पर भाजपा की सरकार है, इसका आप लोग नाम हमें कमेंट करके बताएंगे। दूसरा जो गठबंधन है वो है इंडिया गठबंधन। इसका फुल फॉर्म देख लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है ये, Indian National Development Inclusive Alliance, Indian National Development Inclusive Alliance. और इसका गठन किया गया था 17 जुलाई 2023 से। तो ये जो एनडीए और इंडिया है, इनसे आपके ऊपर में स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। Which of the following statement is true about NDA, या फिर which of the following is not true about NDA, और उसी प्रकार से which of the following is true about India coalition और which of the following is not true about India coalition. ठीक है, आगे चलते हैं। ये वही है आपका नतीजे। भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बन गई है, कांग्रेस को निन्यानवे सीट्स मिले, भाजपा को 240 सीट्स मिले, एनडीए ने दो सौ तिरानवे, टू नाइंटी थ्री सीट्स जीते हैं। और भारत नहीं, ये जो इंडिया है, इंडिया, इंडिया गठबंधन, इसने कितने जीते हैं? दो सौ चौंतीस जीते हैं, है ना। वही आपका डेटा जो अभी हम पहले डील कर चुके हैं। अगला देखते हैं, हमारे कुछ ऐसे महत्वपूर्ण सीट्स रही हैं जिनके बारे में हमको जानना जरूरी है।
कुछ महत्वपूर्ण सीट्स भी हैं और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं हमारे इस चुनाव से लेकर के जो हमारे लिए वन डे एग्जाम्स में हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, है ना। तो 176 सीट जो है पूरे भारत में 543 में से 543 में से 176 ऐसी सीट्स हैं जहां पर महिलाओं ने पुरुषों से ज्यादा मतदान किया है। तो कितनी सीट्स हैं जहां पर महिलाओं ने पुरुषों से ज्यादा मतदान किया है? 176 सीट्स हैं। इन 176 सीट्स में से 62 सीट्स जो है, 62 सीट्स जो है, इनको किसने जीता है? भाजपा ने जीता है। और 32 सीट्स किसके खेमे में आई हैं? कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस के हाथ में आई हैं। मतलब 176 सीट्स ऐसी हैं जहां पर महिलाओं ने ज्यादा मतदान किया है पुरुषों से। उनमें से 62 जो आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे हैं वो किनको पहुंच गए हैं? बीजेपी को मिल गए हैं ऐसी सीट्स, और 32 ऐसी सीट्स में कांग्रेस जीती है। इस बार के चुनाव में 75 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट विजित हुई हैं। मतलब इस बार हमारे जो लोकसभा का गठन किया जाएगा 18वीं लोकसभा में, उसमें कितनी महिला सांसद आपके पास में होंगी पूछा जाएगा, तो आप लोगों के लिए हो जाएंगी कितनी? 75, जो कि पिछले बार के आंकड़े से कम है। पिछले बार कितने थे? 78, 78 महिलाएं थी, और ये सर्वाधिक महिलाएं थी। हमारी जो 17वीं लोकसभा का आपका गठन किया गया था उसमें सर्वाधिक महिलाएं आपकी क्या बनकर के आपके सामने आई थी? सांसद बनके सामने आई थी। इस बार उसमें कमी हो गई है। तीसरा जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है इंदौर का सीट। जो इंदौर लोकसभा सीट है वहां पर शंकर लालवानी जो रहे हैं, इन्होंने पूरे 543 सीट्स में से ये वो सीट्स हैं जहां सर्वाधिक मतों से क्या किया है इन्होंने, सर्वाधिक मत के मार्जिन से ये जीते हैं। और ये कितने मार्जिन से जीते हैं? 11,08,077 वोटों से ये जीते हैं। कौन? शंकर लालवानी। तो ये आप लोगों से सवाल पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक मार्जिन से जीतने वाली सीट कौन सी है, तो वो इंदौर सीट है। कौन वहां से जीते हैं, तो ये है शंकर लालवानी। दूसरा हमारे लिए जो सीट इंपॉर्टेंट है वो है मुंबई नॉर्थ वेस्ट की सीट, और ये वो सीट है जहां पर सबसे कम मार्जिन से जीते हैं कौन? रविंद्र दत्ता राम। ये रविंद्र दत्ता राम जो है ये शिवसेना, जो शिंदे की शिवसेना है, है ना, एकनाथ शिंदे वाली शिवसेना, उनसे जीते हैं रविंद्र दत्ताराम, और ये केवल और केवल 48 वोटों से जीते हैं, केवल और केवल 48। ये दोनों फैक्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इंदौर सीट और मुंबई नॉर्थ वेस्ट सीट, उत्तर पश्चिम का सीट। इसके बाद में आज तक के इतिहास का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट अपोजिशन है, सबसे ताकतवर विपक्षी दल बनकर के इंडिया गठबंधन सामने आया है, और ये कितने सीट्स के साथ में है? 234 सीट्स के साथ में है। इसके बाद में लीडर ऑफ ऑपोजिशन का आपको क्या वापस से लीडर ऑफ ऑपोजिशन का एक आपका कार्यभार मिल गया है किसको? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को, क्योंकि लीडर ऑफ ऑपोजिशन मतलब यह एक संवैधानिक पद है, जो ऑपोजिशन होता है वह भी अपना एक लीडर घोषित करता है, है ना। तो इसके लिए जो क्राइटेरिया होता है वो होता है कि जिस पार्टी को मिनिमम 10% सीट्स मिलनी चाहिए, एक तो वो क्या होनी चाहिए, सबसे बड़ी विपक्षी दल का नेता होगा जो मिनिमम 10% सीट्स ये जीतेंगे तब जाकर के वो क्या बनते हैं, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनते हैं। लेकिन सन 2014 और 2019 में जो क्या हुए थे, चुनाव हुए थे, उनमें जो <clears throat> भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है वो या फिर कोई भी दूसरी पार्टी बिल्कुल भी क्या नहीं पा पाई थी, 10% सीट्स भी नहीं पा पाई थी, इसलिए कोई भी लीडर ऑफ ऑपोजिशन नहीं थे। 10 साल बाद फाइनली हमारे इंडियन नेशनल कांग्रेस को क्या मिल रहा है, लीडर ऑफ ऑपोजिशन का एक क्या मिलने जा रहा है, दायित्व तो मिलने जा रहा है। तो अभी फाइनल तो नहीं हुआ है, हालांकि राहुल गांधी के, राहुल गांधी को लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनाने के लिए लगभग लगभग सहमतियां पूरी हो चुकी हैं। वैसे ही राज्यसभा में जो वर्तमान आपके लीडर ऑफ ऑपोजिशन हैं, विपक्षी दल के नेता हैं, वो कौन है, मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। तो ये कुछ ऐसे फैक्ट्स रहे हैं जो हमारे आपके चुनाव से संबंधित रहे हैं। ये जो आपका लीडर ऑफ ऑपोजिशन है या फिर विपक्ष का नेता है, यह एक संवैधानिक पद है जिसे 1977 की जनता पार्टी जो रही है सरकार, उसने अपनी विधायिका से पारित करके क्या किया है, <clears throat> संवैधानिक स्वरूप दिया है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। लोकसभा के चुनावों के साथ साथ हमारे हमारे देश में कुछ विधायिकाओं में, राज्य की विधानमंडलों में, विधान परिषदों में क्या हुआ है, आपका चुनाव हुआ है, विधानसभाओं में चुनाव हुआ है, उनके बारे में भी हम थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लेंगे। आर्टिकल 172 और article 324 along with section 1515 of Representation of People of India Act 1991, मतलब आपके भारतीय संविधान का अनुच्छेद 172 जो ये बताता है कि राज्य की जो विधानसभाएं होंगी उनका कार्यकाल पांच वर्षों का होगा और पांच वर्षों के बाद में ये भंग कर दी जाएंगी, है ना। ये आपका संबंधित है किसके, स्टेट लेजिस्लेचर से। और वहीं जो चुनाव होने हैं आपके राज्य की विधायिका में, वो 324 भारतीय संविधान के अनुच्छेद और जो आपका <clears throat> रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है 1951 उसके सेक्शन क्रमांक 15 से डील किया जाता है, है ना। तो हमारे जो 18वीं लोकसभा के चुनाव हुए हैं उनके साथ साथ हमारे देश में चार राज्यों, फोर स्टेट्स और साथ साथ कितने 25 लेजिस्लेटिव सीट्स में बाई इलेक्शंस कराए गए हैं। मतलब चार राज्यों में क्या कराए गए हैं, विधायिका के चुनाव कराए गए हैं और साथ साथ 25 आपके जो विधायिका की सीट्स हैं उनमें उपचुनाव कराए गए हैं। तो यहां से आप लोगों को क्या बन सकता है, स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन बन सकता है। 2024 में मई जून के समय में होने वाले जो चुनाव रहे हैं उनमें से क्या सही नहीं है या फिर क्या सही है। तो इसमें से क्या क्या सही है हमको ये पता होना चाहिए। पाँच सौ तिरालीस सीट्स के लिए लोकसभा की चुनाव कराए गए हैं अट्ठारहवीं लोकसभा के लिए, साथ में चार राज्यों की विधायिका के लिए भी चुनाव कराए गए हैं और पच्चीस विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव कराए गए हैं, है ना। तो एक एक करके हम इन चार राज्यों को देख लेते हैं। सबसे पहला है हमारे पास में आंध्र प्रदेश, जहां चुनाव कराए गए हैं। ये आंध्र प्रदेश की सोलहवीं विधायिका के लिए क्या किया गया है, सोलहवीं विधानसभा के लिए चुनाव कराए गए हैं। और इसमें जो टीडीपी है, Telugu Desam party, TDP Telugu Desam party जो एनडीए में शामिल हैं, इन्होंने कितनी सीट्स जीत लिए हैं? एक सौ पैंतीस सीट्स इन्होंने जीत करके सबसे बड़ी पार्टी का दर्जा हासिल कर लिया है। किसने? तेलुगु देशम पार्टी ने एक सौ पैंतीस सीटें जीत ली है। और ये टीडीपी किसके साथ में गठबंधन में है? एनडीए के साथ में गठबंधन में है। और ये क्या है? आंध्र प्रदेश की क्षेत्रीय पार्टी है। इसी के साथ साथ हमारे कुल जो सीट्स हैं आंध्र प्रदेश में, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। हाल ही में जो जिन चार चुनाव हुए, जिन चार राज्यों में चुनाव हुए, वहां की कुल सीटों को आपको पता होना चाहिए। तो आंध्र प्रदेश में कितनी सीट्स हैं भैया? एक सौ पचहत्तर सीट्स हैं। और मेजॉरिटी कितनी हो गई यहाँ की? अट्ठासी है क्या मेजॉरिटी। और जो <clears throat> टीडीपी है, तेलुगु देशम पार्टी, इसे कितने सीट्स मिले हैं? एक सौ पैंतीस सीट्स मिले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। किन्हें चीफ मिनिस्टर बनाया गया है? तो एन चंद्रबाबू नायडू को यहाँ का क्या बनाया गया है? चीफ मिनिस्टर बनाया गया है, जो कि आंध्र प्रदेश के तेरहवें मुख्यमंत्री के रूप में कार्य अपना प्रभार संभालेंगे। इसके बाद में दूसरा हमारे पास में है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में ग्यारहवीं विधानसभा की क्या हुए हैं? चुनाव हुए हैं ग्यारहवें के। और यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने छियालीस सीट्स जीत लिए हैं। किसके नेतृत्व में? पेमा खांडू के नेतृत्व में। तो अरुणाचल प्रदेश में <clears throat> कुल मिलाकर के कितनी सीट्स हैं हमारे पास में? साठ सीट्स हैं। और मेजोरिटी कितनी है? इकतीस सीटों की मेजोरिटी है। तो मुख्यमंत्री किनको बनाया गया है? यही पेमा खांडू को बनाया गया है, जो किससे हैं? भारतीय जनता पार्टी से हैं। साठ सीटों में से छियालीस सीट जीत करके भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री बनाया गया है पेमा खांडू को, और ये वहां के नौवें मुख्यमंत्री होने वाले हैं, नाइन्थ चीफ मिनिस्टर। तो दूसरा हमारे पास हो गया अरुणाचल प्रदेश। यहाँ की कुल मिलाकर टोटल सीट्स कितनी है? साठ सीट्स हैं। तो ये आप लोग बिल्कुल यहाँ को ध्यान रखेंगे। आंध्र प्रदेश कितनी सीट्स? एक सौ पचहत्तर सीट्स। अरुणाचल प्रदेश कितनी सीट्स? साठ सीट्स। इसके बाद में हमारे पास में आ गए तीसरा कौन? सिक्किम। तीसरा हमारे पास में आ जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा में कुल मिलाकर के कितनी सीट्स हैं? एक सौ सैंतालीस सीट्स हैं। बहुमत कितने की चाहिए? चौहत्तर सीट्स की बहुमत। भाजपा को कितनी मिल गई है? तो ये मिल गई है अठहत्तर सीटें। और यहाँ पर इतिहास रचा गया है, पहली बार यहाँ पर क्या होने वाली है?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है। कहां पर? उड़ीसा में। किसे मुख्यमंत्री बनाया जा रहा है? मोहन चरण मांझी। मोहन चरण मांझी। कितनी सीट्स मिली हैं इन्हें? अठहत्तर सीट्स। कुल मिलाकर के कितने यहाँ पर आपके सीट्स हैं? एक सौ सैंतालीस सीट्स हैं। चौथा जो राज्य है वो है आपका सिक्किम। सिक्किम में ग्यारहवीं लोकसभा की, ग्यारहवीं विधानसभा के चुनाव किए गए हैं। कुल मिलाकर सिक्किम में बत्तीस सीट्स हैं, मेजोरिटी के लिए सत्रह सीट्स चाहिए होते हैं। और यहाँ पर जो सबसे बड़ी पार्टी बनकर के आई है वो है सिक्किम क्रांति मोर्चा, जिसने बत्तीस में से इकतीस सीटें जीत ली हैं। और ये कौन सी सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा के जो मुख्यमंत्री होने वाले हैं वो कौन है? प्रेम सिंह तोमांग। और ये ये आपके सिक्किम के कौन से नंबर के चीफ मिनिस्टर होने वाले हैं? तो छठवीं, छठवें नंबर के चीफ मिनिस्टर होने वाले हैं। ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए आप लोग एक काम करेंगे, ये टेबल आप लोग बना लेंगे। एक तरफ हम लिखेंगे राज्य, एक तरफ लिखेंगे टोटल सीट्स, कुल मिलाकर कितने सीट्स हैं। इसके बाद में हम देखेंगे कौन सी यहाँ पर पार्टी जीती है, और फाइनली हम देखेंगे यहाँ के कौन चीफ मिनिस्टर हैं। इस टेबल से आप लोगों के सवाल बनने की संभावना बहुत ज्यादा हो जाएगी। आप लोगों से कहीं से भी सवाल पूछा जा सकता है और जनरली ये मैच द फॉलोइंग वाले सवाल ही आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ठीक है, जो मैच द फॉलोइंग प्रकार के आपके सवाल होंगे वही यहाँ पर आपको देखने मिलेंगे। तो सबसे पहले हमने किस किसकी बात की? आंध्र प्रदेश। कुल मिला के कितनी सीट्स हैं यहाँ पर? एक सौ पचहत्तर है क्या? एक सौ पचहत्तर। आंध्र प्रदेश एक सौ पचहत्तर सीटें हैं। एन चंद्रबाबू नायडू को इसमें क्या बनाया गया है? चंद्र बाबू नायडू को यहाँ पर मुख्यमंत्री बनाया गया है। कौन सी पार्टी से है ये? तेलुगु देशम पार्टी। ठीक है, इसके बाद में जो दूसरे हमारे पास में रहे ये कौन रहे? अरुणाचल प्रदेश। अब अरुणाचल प्रदेश में हमारे पास क्या डेटा है? अरुणाचल प्रदेश में पेमा खांडू को बनाया गया है। साठ सीटों में से छियालीस सीटें जीती हैं। किसने? भाजपा ने। तो टोटल साठ सीटें हैं। किसने जीता है? भारतीय जनता पार्टी ने। और पेमा खांडू को क्या बनाया गया है? पेमा खांडू को बनाया गया है क्या यहाँ पर? मुख्यमंत्री। ठीक है, इसके बाद में हमारे पास में उड़ीसा आ जाता है, यहाँ पर एक सौ सैंतालीस सीट्स हैं। यहाँ पर भी भारतीय जनता पार्टी ने क्या बनाया है, अपना मुख्यमंत्री बनाया है। और ये कौन होंगे? मोहन चरण मांझी, मोहन चरण मांझी मांझी। और फाइनली जो चौथा राज्य हमारा है वो कौन सा है? सिक्किम। कितनी सीट्स हैं यहाँ पर? बत्तीस सीट्स हैं। कौन जीत रहा है? सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा, सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा, सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा। और किन्हें यहाँ पर मुख्यमंत्री बनाया गया है? प्रेम सिंह तमांग, प्रेम सिंह तमांग। तो ये जो आपका टेबल है इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। यहां से आप लोगों के लिए मैच द फॉलोइंग्स वाले क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं आगामी एक वर्षों के लिए। अभी हालांकि और भी चुनाव होने हैं, जम्मू कश्मीर में भी चुनाव होना है, तो वहां से भी हमारे लिए डेटा आएगा और उस डेटा लोग इसी में ही अपडेट करेंगे, हमारे इसी टेबल में ही। ठीक है, आगे चलते हैं। ये हो गए हमारे लिए क्या, जो हमारे राज्य विधायिका में चुनाव हुए उसके। अब तीसरा हमारे लिए जो महत्वपूर्ण है वो है अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन या फिर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। अब ये खबरों में क्यों है? वर्तमान में ये खबरों में इसलिए है क्योंकि सुनीता विलियम्स जो अंठावन साल की एक भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री हैं, उन्होंने अपने पहले मिशन पर अंतरिक्ष यान को उड़ाने वाली पहली महिला बन गई है। मतलब ये जो आपका मिशन है ये इसका मेडन मिशन है, मतलब ये जिस एयरक्राफ्ट से अंतरिक्ष में अभी जा रही हैं उस एयरक्राफ्ट का पहला मिशन है और उसको उसको पायलट करने वाली ये पहली महिला बन गई है, है ना। और ये साथ साथ इनका क्या हो जाएगा, इनका तीसरा अंतरिक्ष यात्रा भी हो जाएगी। ये इनकी तीसरी अंतरिक्ष यात्रा है। दो हज़ार सात में ये पहली बार अंतरिक्ष में गई थी और वहां पर इन्होंने चार स्पेस वॉक करके चार स्पेस वॉक करके उस समय महिलाओं के लिए विश्व रिकॉर्ड बनाया था। तो ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इसलिए आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है।
अब ये आखिर है क्या? यह एक मानव निर्मित अंतरिक्ष स्टेशन है या फिर कृत्रिम राज्य है जो अंतरिक्ष में मानवों के रहने योग्य है। मतलब it is a man made space station और artificial satellite that is habitable for human in space. मतलब ये वहां पर कंटिन्यूअसली बना हुआ रहता है स्पेस में। इंसान या फिर साइंटिस्ट, हमारे जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं, वो पृथ्वी से इस स्पेस स्टेशन में जा करके वहां पर रह सकते हैं कई महीनों तक। जनरली ये छह महीनों तक यहाँ पर आप रहते हैं। Astronauts live on board for a maximum period of six months and conduct experiments. Experiments करते हैं वेरियस प्रकार के। और ये जो है ये आपका स्थापित किया गया है कहाँ पर? पृथ्वी की निचली कक्षा में या फिर लो अर्थ ऑर्बिट में, है ना। इसमें जो पहली बार बहुत सारे अलग-अलग क्या उपकरणों को मिला करके बनाया गया है क्या ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। तो सबसे पहला जो इसका पीस भेजा गया था, सबसे पहला इसका खंड भेजा गया था, वो आपका सन उन्नीस सौ अंठानवे में भेजा गया था। इसके बाद में यहाँ पर सबसे पहला जो क्रू भेजा गया था, जो सबसे पहले साइंटिस्ट का क्रू भेजा गया था, वो सन 2000 में भेजा गया था। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को पांच एजेंसीज ने मिलकर के बनाया है। पांच एजेंसीज द्वारा ये क्या है, विकसित है। और ये पांच कौन-कौन सी एजेंसीज हैं? नासा यूएसए की, रॉस्कॉस्मोस ये है आपका रशिया का, European space spacecraft agency ESA, इसके बाद जाक्सा जो जापान का है, और साथ में कैनेडियन स्पेस एजेंसी कनाडा। ये पांच संस्थानों को ने मिल करके इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को क्या किया है, बनाया है। ये जो लो अर्थ ऑर्बिट है ये आपका पृथ्वी से 200 से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। ये जो आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है ये पांच मील प्रति सेकंड की रफ्तार से अपना ऑर्बिट कर रहा है पृथ्वी को, और ये एक दिन में पंद्रह दशमलव पांच, पंद्रह दशमलव पांच बार क्या करता है, पृथ्वी को रिवॉल्व करता है। इसका मतलब इसे लगभग तिरानवे मिनट लगते हैं एक रिवॉल्यूशन पृथ्वी के मारने के लिए, है ना। एक चक्कर लगाने में कितना लगता है, तिरानवे मिनट लगता है। इसके बाद हमारे पास कुछ चर्चित स्थल है, जैसे कि सबसे पहला है अमरावती जो आंध्र प्रदेश में है। हमें पता है सन 2014 में तेलंगाना को एक नया क्या बनाया गया था, राज्य बनाया गया था, और हैदराबाद जो है उसे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की एक जॉइंट कैपिटल के रूप में स्थापित कर दिया गया था 10 सालों के लिए। तो वो जो 10 सालों का जो समय है वो पूर्ण हो रहा है और आंध्र प्रदेश ने अपनी नई राजधानी क्या कर दी है, घोषित कर दी है, और ये होगी कौन सी, अमरावती। तो ये आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अमरावती क्या हो जाएगी, आंध्र प्रदेश की नई राजधानी हो जाएगी। दूसरा जो हमारे पास में स्थल है वो है हंगरी। दुनिया के सबसे लंबे दो तरफा पैदल सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन किया गया। यह 800 मीटर लंबा और 1.2 मीटर चौड़ा है। तो ये हमारे लिए हंगरी का एक फैक्ट है। फिर मालदीव्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर रुपए भुगतान पद्धति जो है, जो हमारा भारतीय इनोवेशन है, उसे ये लोग अपनाने वाले हैं मालदीव्स। वैसे भी बहुत सारे देश हमारा क्या कर रहा है, रुपए जो हमारी भुगतान प्रणाली है उसे अपनाए हुए हैं। उसी कड़ी में मालदीव्स ने भी क्या कर लिया है, इसे अपना लिया है।
इसके बाद में हमारे पास में एक जगह है जिसका नाम है क्या, दक्षिण ग्यांगसोंग। ये दक्षिण कोरिया का एक शहर है और दक्षिण कोरिया का एक नया अंतरिक्ष एजेंसी यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है, जिसे हम बोलेंगे क्या, कोरिया एरोस्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। तो जैसे हमारे यहाँ इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया में, उसी प्रकार क्या है ये एरोस्पेस, कोरिया एरोस्पेस एडमिनिस्ट्रेशन है जो दक्षिण ग्यांगसोंग में होगा स्थापित, और ये दक्षिण कोरिया का क्या होगा, स्पेस एजेंसी होगा। अगला हम देखते हैं वेरी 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 इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट, ये है आपका Nagi Nakti bird sanctuary. Nagi Nakti bird sanctuary पक्षी विहार, नागी नकटी पक्षी विहार। ये एक्चुअली में दो अलग अलग क्या है, पक्षी विहार हैं, नागी और नकटी। ये दोनों ही आपके कृत्रिम बांध हैं, artificially made, man made made क्या है, डैम्स हैं, जिन्हें इरिगेशन पर्पसेस के लिए बनाया गया था। लेकिन यहाँ पर पक्षियों की इतनी ज्यादा तादाद मिलती है, ये कहीं ना कहीं आपका आर्द्र भूमि का एक स्वरूप ले लिया है और यहाँ पर पक्षियों की बहुत ज्यादा तादाद मिलती है, बहुत विलुप्त प्राय पक्षी मिलते हैं, इसलिए इन्हें क्या बना दिया गया था, बर्ड सेंचुरी बना दिया गया था। ये कहाँ पर स्थित है, ये आपके बिहार में स्थित है और इन्हें वर्तमान में जो पांच जून को हमारा आपका विश्व पर्यावरण दिवस रहा है, एनवायरमेंटल डे रहा है, वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे, उस दिन इन दोनों को क्या कर दिया गया है, वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस घोषित कर दिया गया है रामसर कन्वेंशन के अंदर में। तो रामसर कन्वेंशन के अंदर में इंटरनेशनल वेटलैंड्स या फिर वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस घोषित कर दिया गया है किसे, बिहार के दो पक्षी विहार है जिनको क्या बोला जाता है, नागी नकटी बर्ड विहार या फिर बर्ड सेंचुरी। ठीक है, किस दिन घोषित किया गया है इन्हें, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे यानी कि पांच जून को किया गया है। इस बार जो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे रहा है उसका स्लोगन क्या रहा है, तो स्लोगन रहा है our land our future we are hashtag generation restoration. बहुत इंपॉर्टेंट है, आगामी एक वर्षों के किसी न किसी वनडे एग्जाम्स में ये आप लोगों के लिए आएगा ही आएगा, आप लोगों को रूबरू होना पड़ेगा। तो स्लोगन क्या रहा इस बार के पर्यावरण दिवस का, our land our future we are hashtag generation restoration. ठीक है, इसके बाद में इन दोनों को हमारा संयुक्त रूप से क्या किया गया है, वेटलैंड घोषित किया गया है ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस। और इसके साथ ही हमारे भारत में कुल मिलाकर के वेटलैंड्स या फिर आर्द्र भूमि की संख्या जो हो जाती है वो हो जाती है कितनी, बयासी, जिन्हें क्या किया गया है, रामसर कन्वेंशन में शामिल किया गया है। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, कितने हैं भारत में वर्तमान में, तो बयासी हैं। कौन कौन से को हाल ही में किया गया, नागी नकटी को किया गया। कौन से राज्य में है, बिहार में है। कब किया गया, पांच जून को किया गया। क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है। क्या स्लोगन है, our land our future we are generation restoration.
आगे चलते हैं, नागी नकटी पक्षी विहार वही है हमारा, वही डेटा है। रामसर कन्वेंशन के तहत अंतरराष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि क्या किया गया है, घोषित किया गया है। बिहार विश्व पर्यावरण दिवस, हमारी भूमि हमारा भविष्य, हम है पीढ़ी पुनर्स्थापना की। अब कुल मिलाकर कितने हो गए हैं, बयासी हो गए हैं। आगे चलते हैं, ये हमारे पास में क्या है, शायद ये हमारे लिए थोड़ा सा क्लियर नहीं है, ठीक है, इससे आगे बढ़ते हैं। ये हमारे वर्तमान में जो बयासी रामसर साइट्स हैं, रामसर साइट्स हैं हमारे इंडिया में, उसका एक मैप है। इस मैप को हम अगले वाले वीडियो में आपको क्लियर करके दे देंगे। अब ये रामसर साइट्स क्या है, रामसर कन्वेंशन क्या है? Ramsar convention is an international treaty signed in 1971 in Ramsar Iran. Ramsar convention 1971 में ईरान के रामसर में यूनेस्को के तत्वाधान में हस्ताक्षरित एक अंतरराष्ट्रीय संधि है, जिसका उद्देश्य अंतरराष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों का संरक्षण करना है। भारत में ये 1 फरवरी 1982 से लागू है। कब से लागू है? बहुत इंपॉर्टेंट, 1 फरवरी 1982 से लागू है, जिसके तहत तहत अंतरराष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों को रामसर स्थल घोषित किया जाता है। रामसर स्थल घोषित किया जाता है। वर्तमान में कितने हैं हमारे पास में? बयासी हैं। मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड अंतरराष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। ये जो हम रामसर स्थल, रामसर साइट्स की बात कर रहे हैं, इन लोगों का जो लिस्ट है ये हम लोगों को मिलता है किसमें? मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड में। मॉन्ट्रियल रिकॉर्ड ही वो लिस्ट है जिसमें क्या होता है, हमारे रामसर साइट्स को क्या किया जाता है, मेंशन किया जाता है। एक ऐसा रजिस्टर है जहां तकनीकी विकास, प्रदूषण या अन्य मानवीय हस्तक्षेप के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकी तंत्र में परिवर्तन हुए हैं या हो रहे हैं या होने वाले हैं, है ना। मतलब जो आपका इकोलॉजिकल, कहाँ गया ये, It is a register of wetland sites of international importance where changes in ecological character have occurred or occurring or likely to occur as a result of technological development, pollution और ह्यूमन इंटरफेरेंस। इसके माध्यम से जो हमारे पारिस्थितिकी तंत्र में गड़बड़ हो रहा है उनका एक रिकॉर्ड है। क्या? मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है Mains के लिए, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दो नंबर चार नंबर के लिए आपसे पूछा जा सकता है मॉन्ट्रियस रिकॉर्ड क्या है। तो ये उन वेटलैंड्स या फिर आर्द्र भूमियों की एक लिस्ट है, है ना, लिस्ट है जिसमें क्या है, जहां पर मानवीय हस्तक्षेप के कारण, प्रदूषण के कारण या फिर तकनीकी विकास के कारण क्या आ रहे हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में बदलाव हो रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है, विश्व आर्द्र दिवस कब मनाया जाता है? तो दो फरवरी को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, है ना। इसके बाद में हमारे पास में कुछ अवार्ड्स हैं और हमारे पास में कुछ ऐसे दिवस हैं जिनके बारे में हमको जानना जरूरी है। तो सबसे पहला जो अवार्ड है वो हो जाता है हमारा नेल्सन मंडेला अवार्ड।
Nelson Mandela award for health promotion. National Institute of National Institute of Mental Health and Neuroscience from India has honored has been honored with the award at 77th World Health Assembly of Geneva. The institute along with Sir Bontle of Botswana were joint recipients of the award. मतलब भारत की जो मानसिक स्वास्थ्य एवं स्नायु तंत्र की क्या है, भारत के राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तांत्रिकी विज्ञान संस्थान जो है उसको जिनेवा में आयोजित सतहत्तरवें विश्व स्वास्थ्य सम्मेलन में पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कौन से पुरस्कार से? नेल्सन मंडेला, नेशनल नेल्सन मंडेला पुरस्कार से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। और ये बोत्सवाना के प्रोफेसर बोंटाल के साथ में, बोंटल के साथ में इन्हें संयुक्त रूप से प्रदान किया गया है। अगला हम देखते हैं वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे या फिर विश्व पर्यावरण दिवस। हर साल हम 5 जून को क्या मनाते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। इस बार इसका जो होस्ट था वो सऊदी अरेबिया था, जिसने इसे क्या किया, मेजबानी किया 2024 में। और it is led by United States Environment Programme and hold and hold annually since fifth June 1973। मतलब 1973 5 जून को पहली बार क्या मनाया गया था, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के तत्वाधान में इसे मनाया जाता है। और इस साल 2024 में इसकी मेजबानी किसने की, सऊदी अरेबिया ने की। और थीम क्या था इसका, हमारा स्लोगन तो हमने देख लिया, हमारी भूमि हमारा भविष्य, हम हैं पीढ़ी पुनर्वास की, हैशटैग पुनर्वास की। लेकिन थीम क्या है, भूमि बहाली, रेगिस्तानीकरण और सूखे से निपटने की क्षमता, यानी कि land restoration comma desertification and drought resilience. ये इसका थीम रहा है। स्लोगन रहा है our land our future we are hashtag hashtag generation restoration. इसके बाद में हमारे पास में आ जाता है विश्व साइकिल दिवस या फिर वर्ल्ड साइकिल डे। यह प्रतिवर्ष 3 जून को मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशंस की जो आम सभा है, संयुक्त राष्ट्र आम सभा द्वारा इसे घोषित किया गया है। मतलब ये इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड साइकिल डे देख करके हम इसको इग्नोर नहीं मार सकते। किसी भी दिन आप लोगों के एग्जाम में ये टकरा सकता है। क्या नाम है इसका, वर्ल्ड साइकिल डे। किसके द्वारा इसे डिक्लेयर किया गया है, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, मतलब संयुक्त राष्ट्र आम सभा द्वारा। बहुत लंबे समय तक ये हमारे परिवहन का माध्यम रहा है। दीर्घायु और बहुत ही बहुमुखी प्रतिभा को देखते हुए चिन्हांकित किया गया है किसको, साइकिल दिवस को। कब मनाया जाता है, 3 जून को मनाया जाता है। 2 फरवरी को विश्व आर्द्र दिवस मनाया जा रहा है। 5 जून को क्या मनाया जा रहा है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जा रहा है। 3 जून को क्या मनाया जा रहा है, विश्व साइकिल दिवस मनाया जा रहा है। आगे चलते हैं, हमारे पास में एक दो कुछ क्या है, रिपोर्ट्स हैं, जिनमें से पहला हमारे पास में हो जाएगा क्या, लीडिंग टेक्नोलॉजी स्टार्टअप लिस्ट, मतलब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा एक शीर्षस्थ जो आपकी संस्थानें हैं, शीर्षस्थ स्टार्टअप्स हैं, अग्रणी प्रौद्योगिकी स्टार्टअप्स की सूची जारी की गई है, जो एक सौ स्टार्टअप्स अग्रणी स्टार्टअप्स की सूची है, जिसमें भारत के 10 स्टार्टअप्स ने क्या किया है, अपना स्थान बना लिया है। इसके बारे में हम देख लेते हैं कौन कौन से हैं ये। ये है Niramai health analytics, Pixxel, Sarvam AI, Ampere Hour, Cropin, Entri health Plix, international battery company. इसके बाद में हमारे पास में है कौन, एनेक्स्टवेयर और स्ट्रिंग बायो। ये 10 वो हमारे स्टार्टअप्स हैं इंडिया के टेक्नोलॉजिकल स्टार्टअप्स, जिन्होंने विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की 100 अग्रणी स्टार्टअप्स में अपना क्या बना लिया है, स्थान बना लिया है। इंग्लिश में भी देख लेते हैं ये कौन कौन से हैं। Niramai health analytics, Pixxel, Sarvam I A I, Ampere Hour, Cropin, Entri, health Plix, international battery company, NxtWear और स्ट्रिंग बायो। आगे चलते हैं, अगला हमारा जो हो जाएगा वो है चर्चित स्थान, चर्चित व्यक्ति, है ना। कौन कौन से ऐसे व्यक्ति रहे जो जून के हमारे पहले हफ्ते में हमारे लिए चर्चित रहे। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है हमारे लिए पूजा तोमर। ये हमारे उत्तर प्रदेश की हमारी बहन है पूजा तोमर, जिन्होंने women mixed martial arts fighter, पहली women mixed martial arts fighter बन गई है, जो यूएफसी में एक क्या कर लिया है, इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। यूएफसी जो पूरी दुनिया की सबसे बड़ी फाइटिंग क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है, अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप जिसे कहा जाता है, उसमें भारत से पार्टिसिपेट, न केवल पार्टिसिपेट बल्कि वहां जीतने वाली पहली महिला बन गई है। कौन? पूजा तोमर। कहाँ से है ये? उत्तर प्रदेश से है। बिल्कुल क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे ही बनेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने ब्राजील की रयाना अमांडा को हरा करके क्या जीता है, यूएफसी का खिताब जीत लिया है। यूएफसी में महिला चैंपियन का खिताब जीत लिया है। तो Pooja UFC ultimate fighting champion में भाग लेने वाली भारत की पहली महिला मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स फाइटर बनी है। उन्होंने यूएफसी में न केवल हस्ताक्षर किए बल्कि वहां जीत भी हासिल की है। ब्राजील की रियाना अमांडा को हराकर इन्होंने ये खिताब जीता है। दूसरी हमारे लिए है क्लाउडिया शिनबॉम। क्लाउडिया शिनबॉम मेक्सिको की पहली क्या बन गई है, विमेन प्रेसिडेंट बन गई हैं। 200 साल से ज्यादा के इतिहास में, 200 साल से ज्यादा के स्वतंत्रता के इतिहास में मेक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई है। कौन? क्लॉडिया शेनबॉम। ये इससे पहले वहां पर गवर्नर भी थी एक प्रोविंस की, और गवर्नर रहते इन्होंने 60% अपराध पर क्या कर लिया था, काबू पार लिया था। इसलिए ये हमारे पूरे विश्व के लिए एक बहुत ही बड़ी क्या बात है, बात है कि मेक्सिको की ये पहली क्या बन गई है, विमेन प्रेसिडेंट बन गई हैं। इसी प्रकार जो मार्गरेट थैचर रही हैं और एंजेला मर्काम रही हैं, मर्केल रही है।
एंजेला मर्केल रही हैं, ये जर्मनी की। और मार्गरेट थैचर जो रही हैं ये ब्रिटेन में भी ऐसे अपने पद पाने वाली पहली महिला रही हैं, जो कि क्या बनी है, प्रेसिडेंट्स बनी हैं। तो क्लॉडिया शेनबॉम कहाँ की पहली आ, महिला प्रेसिडेंट बन गई है? मेक्सिको की बन गई हैं। इसके बाद में हमारे पास में हल्ला हल्ला टॉम्स डॉटिर हैं, ये आइसलैंड की नई राष्ट्रपति बनी है। इसके बाद में हमारे पास में सान्या मल्होत्रा हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, भारत की अभिनेत्री हैं ये सान्या मल्होत्रा, जिन्हें New York India film festival, New York India film festival 2024 में बेस्ट एक्ट्रेस, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है इनकी फिल्म मिसेस के लिए। इनकी फिल्म मिसेस के लिए इन्हें क्या दिया गया है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है। अगले हमारे पास में है सुनील छेत्री, बहुत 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 इंपॉर्टेंट। सुनील छेत्री ने हाल ही में अपने अंतर्राष्ट्रीय <clears throat> फुटबॉल से क्या कर दिया है? संन्यास की घोषणा कर दी है। सुनील छेत्री जो 19 सालों से हमारे भारतीय फुटबॉल के चेहरे बने रहे हैं, हमारे भारत देश के बच्चे बच्चे के जुबान पर है सुनील छेत्री। वो सुनील छेत्री जो वर्तमान में लाइव फुटबॉल में पूरी दुनिया में सर्वाधिक इंटरनेशनल गोल करने के थर्ड रैंक पर हैं, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, दूसरे मेसी और तीसरे नंबर पर है सुनील छेत्री। वो सुनील छेत्री जिन्हें सात बार इंडियन फुटबॉल फेडरेशन ने प्लेयर ऑफ द ईयर घोषित किया है, वो सुनील छेत्री जिन्होंने सर्वाधिक समय तक हमारे भारत के जो फुटबॉल टीम है उसकी कप्तानी की है, वो हमारे सुनील छेत्री, इन्होंने एक क्या कर दिया है, अपना इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास की घोषणा कर दी है। और इन्होंने अपना अंतिम मैच खेला कहां पर? सॉल्ट लेक स्टेडियम, कहां पर है? ठीक है, इन्होंने अपना ये रहा सॉल्ट लेक स्टेडियम जो कलकत्ता में है, इन्होंने 6 जून को कुवैत के अगेंस्ट में वर्ल्ड कप क्वालिफायर मैच खेला, जो इनका अंतिम इंटरनेशनल फुटबॉल मैच रहा था। इन्हें भारतीय फुटबॉल का मेसी भी कहा जाता है। हालांकि हम तो कोशिश करेंगे कि मेसी को बोला जाए क्या आ, दूसरा सुनील छेत्री, लेकिन क्योंकि हमें पढ़ना है इसलिए सुनील छेत्री को मेसी ऑफ इंडियन फुटबॉल भी कहा जाता है। इनके इनके ऊपर में एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई गई है। फीफा ने इनके ऊपर, सुनील छेत्री के ऊपर में एक क्या बनाया, डॉक्यूमेंट्री बनाया है। आप लोगों का काम है उस डॉक्यूमेंट्री का नाम हमें कमेंट करके बताएंगे, है ना। और कोशिश करेंगे जा करके फीफा के ऑफिशियल वेबसाइट में ये जो डॉक्यूमेंट्री है इसे आप लोग देखेंगे भी, ठीक है। इन्होंने अपना 2005 में पाकिस्तान के अगेंस्ट में डेब्यू किया था, पहला मैच खेला था। इन्होंने चौरानवे इंटरनेशनल गोल्स किए हैं, जो कि इनका इनको क्या बना देते हैं, तीसरे सर्वाधिक इंटरनेशनल गोल करने वाले व्यक्ति बना देते हैं इंटरनेशनल फुटबॉल में।
पहले क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं, दूसरे हैं लियोनेल मेसी और तीसरे हैं आपके कौन, सुनील छेत्री। ये वो है जो लाइव फुटबॉल में है, लेकिन अगर हम रिटायर्ड और लाइव सभी फुटबॉलर्स को ले तो सुनील छेत्री चौथे नंबर पर आ जाते हैं, ठीक है। इन्होंने 150 से ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं और भारत के ये कप्तान रहे हैं 2012 से लेकर के 7 बार प्लेयर ऑफ द ईयर का इन्हें क्या मिला है, अवार्ड मिला है। तो ये हमारे लिए एक दुखद न्यूज है हमारे भारत के फुटबॉल प्लेयर्स और फुटबॉल प्रेमियों के लिए कि सुनील छेत्री ने अपना इंटरनेशनल फुटबॉल से रिटायरमेंट घोषित कर दिया है। यहाँ पर खत्म होता है हमारे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय current affairs जो आज हम डील कर रहे थे। मंडे से हम वापस से अपने शेड्यूल में आ जाएंगे और मंडे को हम डील करेंगे छत्तीसगढ़ के नेशनल, छत्तीसगढ़ के current affairs, फिर ट्यूसडे को उसके एमसीक्यूज। तब तक आप लोग हमारे वीडियोस को क्या कर लेंगे, लाइक कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे हमारे चैनल को, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि आपको जैसे ही हमारा अपडेट हो वैसे ही आप लोगों को पता चल जाए। Current affairs को फॉलो करते रहेंगे और अपने जर्नी में एक्सेल करेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।